नमस्कार, मैं हूं पवन त्यागी। Modi जी के एक इंटरव्यू से पूरी पश्चिम बंगाल की राजनीति में खलबली मच गई। असल में Modi जी ने एएनआई के एक इंटरव्यू में जब उनसे ये पूछा गया कि ये जो चुनाव है अब केवल सातवां चरण बचा है, आज तक के चुनाव में आपका क्या मानना है कि किस प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी को सबसे ज़्यादा सीटें मिलने जा रही हैं, इस सवाल के उत्तर में प्रधानमंत्री जी ने जो कहा, mamata banerjee की तो रात की नींद उड़ गई। असल में Modi जी ने कह दिया कि भाई हमने जो सबसे अच्छा प्रदर्शन किया है, भारतीय जनता पार्टी को सबसे ज़्यादा लाभ यदि कहीं मिलने जा रहा है वो राज्य है पश्चिम बंगाल। अब इतना सुनना था कि पूरी देश की राजनीति में खलबली मच गई और ये सब सोचने लगे कि भाई आखिरकार भारतीय जनता पार्टी इतने बड़े राज्य उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश यहां लड़ रही है, तो Modi जी ने ऐसा कैसे कहा? सबका अनुमान तो ये था कि भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश में पिछली बार बासठ सीटें लाई थी, इस बार पिछहत्तर सीटें लाने का अनुमान है। हालांकि Yogi जी अस्सी बटा अस्सी बोल रहे हैं, लेकिन राजनीतिक विश्लेषकों का अनुमान है कि पिछहत्तर सीटें आ रही हैं। इसका मतलब वहां जो बढ़ोतरी है दस से बारह सीटें बढ़ रही हैं। तो क्या पश्चिम बंगाल में जैसा Modi जी ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी ने सबसे अच्छा प्रदर्शन यदि कहीं किया तो वो पश्चिम बंगाल है, यदि सबसे ज़्यादा लाभ भारतीय जनता पार्टी को किसी राज्य में हो रहा है वो पश्चिम बंगाल है, तो क्या पश्चिम बंगाल में भारतीय जनता पार्टी सबसे ज़्यादा सीटें गेन करने जा रही है? बात करें अगर दो हज़ार उन्नीस की, तो भारतीय जनता पार्टी की दो हज़ार उन्नीस में अट्ठारह सीटें थी। भारतीय जनता पार्टी का दावा इस बार पश्चिम बंगाल में तीस सीटें जीतने का है। अब अगर यह सच होता है तो निश्चित रूप से मान लीजिए कि फिर तो जो Modi जी कह रहे हैं उनका आकलन बिल्कुल ठीक है और वो अपने दावों पर यदि खरे उतरते हैं तो ये भी तय है कि जितने राज्य हैं उन सब में सबसे ज़्यादा अचीवमेंट अगर BJP करेगी तो आप सोच लीजिए कि वो वेस्ट बंगाल होगा। अब अगर तीस सीटें भी नहीं आती हैं, अट्ठाईस आ जाती हैं, तो बीस सीटों की बढ़ोतरी है। ये जो बीस सीटों की बढ़ोतरी है ना तो उत्तर प्रदेश में होने जा रही है, ना ये पंजाब में होने जा रही है, ना साउथ के किसी देश में होने जा, प्रदेश में होने जा रही है। और इसीलिए इस इंटरव्यू के मायने क्या हैं आप समझिए। असल में भारतीय जनता पार्टी ने जो मेहनत की है उसमें Modi जी ने जो चीज़ें गिनवाई उसमें एक शब्द बोला कि सबसे बेहतरीन प्रदर्शन भारतीय जनता पार्टी ने यदि किसी राज्य में किया तो वो वेस्ट बंगाल है। पत्रकार का ये सवाल था कि बाकी राज्यों में नहीं हुआ है, उन्होंने कहा नहीं, वेस्ट बंगाल में जो स्थितियां हैं वो विषम हैं, वो जो परिस्थितियां हैं उसमें कार्यकर्ताओं को पकड़ करके जेल में डाला जा रहा है, वोटरों को डराया और धमकाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि वहां की जो सरकार है उस सरकार के कारण से, उन्होंने कहा कि देखिए जिस तरह से वहां लगातार कार्यकर्ताओं की हत्याएं हो रही हैं, तो भय का माहौल है और उस भय के माहौल में भी यदि कार्यकर्ता डटकर मुकाबला कर रहा है और वहां अधिक संख्या में लोग वोट डालने निकल रहे हैं, आप सोचिए कि अभी छठा चरण का जो चुनाव हुआ उसमें 70% के करीब करीब चुनाव में वोट पड़ा है। तो ये बता रहा है कि लोग डरे नहीं हैं, जो गुंडागर्दी है, जो बूथ कैप्चरिंग है, उसके आगे झुके नहीं हैं। और इसलिए Modi जी का ये कहना बिल्कुल ठीक है, मैं भी इस बात से सहमत हूं कि Modi जी अगर ये कह रहे हैं कि सबसे अच्छा बेहतरीन प्रदर्शन यदि किसी राज्य में भारतीय जनता पार्टी करने जा रही है या किया है या अब तक हुआ है, छह चरण के चुनाव हो चुके हैं, इसमें हमने देखा है, वो हुआ है पश्चिम बंगाल। क्योंकि पश्चिम बंगाल में जिस तरह की बातें थी, आपको बता दूं कि मेरे वहां जो मित्र रहते हैं लगातार फोन पे कहते थे कि भाई पवन जी, ये जो पश्चिम बंगाल है, जब तक यहाँ राष्ट्रपति शासन नहीं लगेगा यहाँ तो लोग वोट डालने भी नहीं निकलेंगे। यहाँ गुंडागर्दी इस कदर है कि शाहजहां शेख सरी के लोग यहाँ भरे पड़े हैं और पूरा नेक्सस है, तो यहाँ वोट डालने नहीं निकलेंगे डर के मारे। और जो वोट डालने गया भी तो वो बहुत थोड़ी संख्या होगी जो लोग जान जोखिम में डालकर बूथ तक पहुंचेंगे, क्योंकि ये लोग पता लगा लेते हैं कि कौन किसकी पार्टी को वोट दे रहा है। तो भाई टीएमसी को वोट देने वालों को कुछ कहना नहीं है, BJP का वोटर अगर हुआ तो फोन करते हैं, बातें करते हैं, जासूसी करते हैं और ये पता लगाने की कोशिश करते हैं कि ये वोट किसको देगा। तो चुनाव के बाद में उनके घरों में हमला करना, आगाजनी करना, लूटपाट करना, हत्या तक कर देना, ये सब पश्चिम बंगाल ने एक बार नहीं अनेक बार देखा है। और इसलिए Modi जी जब ये कह रहे हैं तो ये बात समझ में आती है कि वाकई में उत्तर प्रदेश में Yogi जी का शासन है, कार्यकर्ताओं ने वहां कम मेहनत नहीं की है, इस तपती धूप में जिस तरह का परिश्रम किया है, Delhi के कार्यकर्ताओं ने कम मेहनत नहीं की है, वो बात नहीं है। लेकिन यहाँ चाहे Delhi हो, चाहे उत्तर प्रदेश हो, चाहे मध्य प्रदेश, चाहे राजस्थान, चाहे हरियाणा, किसी राज्य में इस तरह की विषम परिस्थितियां नहीं हैं। यहां तक कि पंजाब में किसान आंदोलन के कारण से वहां BJP प्रत्याशियों का विरोध है, लेकिन अभी तक हमले हो गए BJP प्रत्याशियों पर, उस तरह का कोई एक सीन नहीं है। झंडे लेकर लोग विरोध करते हैं, काला झंडा दिखाना, नारे लगाना, ये चलता है, पंजाब में भी चल रहा है, बड़ा विरोध है, लेकिन उस तरह के हालात नहीं है जो पश्चिम बंगाल में है। और इसलिए Modi जी का ये कहना वाकई में बिल्कुल लाजमी है। और आपको बता दूं कि उन्होंने इस मामले में एक प्रश्न के उत्तर में ओडिशा के बारे में भी पूछा, उन्होंने अगला प्रश्न किया कि ओडिशा के बारे में आप क्या कहते हैं, तो Modi जी ने डेट डिक्लेयर कर दी। उन्होंने कहा ओडिशा की डेट एक्सपायरी हो चुकी है सरकार की, और अब 4 तारीख को भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने जा रही है। 10 तारीख भी उन्होंने घोषित कर दी कि 10 जून को भारतीय जनता पार्टी का मुख्यमंत्री बनने जा रहा है।
ये ओडिशा को लेकर बड़ी भविष्यवाणी थी। तो पत्रकार ने अगला सवाल कर दिया, उन्होंने कहा देखिए आप तो बीजू जनता दल के साथ थे और वो आपको सपोर्ट करते थे हर मामले में, आपके साथ हमेशा रहे हैं, ऐसे में ये अलग चुनाव लड़ना। उन्होंने कहा देखिए व्यक्तिगत मामला होना, और जो एग्जैक्ट उन्होंने कहा, Modi जी के क्या शब्द थे मैं बताता हूँ। उन्होंने कहा मैं संबंधों को संभालूं या ओडिशा के भविष्य की चिंता करूं, मुझे ओडिशा के भविष्य की चिंता है क्योंकि ओडिशा 25 साल पीछे है, वहां जो संसाधन है उन संसाधनों का उपयोग नहीं किया जा रहा है, लोगों को जिस तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर मिलना चाहिए था वो नहीं मिला है और इसलिए वहां बदलाव की आवश्यकता है। उन्होंने ये भी कहा कि इलेक्शन के बाद हमारी सरकार जब बनने जाएगी उसके बाद मैं जो है नवीन पटनायक जी से बात करूंगा और उनको जो है मैं समझाने का प्रयास करूंगा कि हम कोई दुश्मन नहीं है। और Modi जी ने यह भी कहा कि राजनीति में मैं किसी से दुश्मनी नहीं पालता। अब जो वो मैं कहते हैं तो मतलब भाजपा से है। भारतीय जनता पार्टी अपना चुनाव लड़ती है, चुनाव हो गया, सरकारें बन गई, उसके बाद हमने देखा भी है कि Modi जी ने 10 साल जो शासन चलाया है उस शासन में अगर विरोधी दल का कोई नेता है उससे कोई कटुता नहीं है कि भाई बदले की भावना से कोई काम किया जा रहा है। हमने Yogi जी को देखा है, उत्तर प्रदेश की विधानसभा की यदि आप कार्रवाई देखेंगे तो उस कार्रवाई में यदि आप Yogi जी का उद्बोधन सुने तो आपको समझ में आएगा कि शिवपाल चाचा को लेकर किस तरह से उन्होंने मजाकिया लहजे में कई बार बातें बोली हैं। अखिलेश यादव के बारे में भी कोई बहुत तंज कसते हुए कोई बातें नहीं बोलते हैं Yogi जी, कट्टर माने जाते हैं, सख्त लहजा है, लेकिन उसके बावजूद भी एक हेल्दी डिबेट उत्तर प्रदेश की विधानसभा में होती है और ऐसा होना भी चाहिए। राजनीति में दुश्मनी हो जाए ये तो गलत बात है। आप अपनी बात रखिए, आप अपने मुद्दों पर बात करिए। जनता आपको वोट देकर चुनती है कि उनके विचारधारा, जिसकी विचारधारा मिलती है वो उस विचारधारा को चुनता है। किसी की विचारधारा Congress से मिलती है तो वो Congress को वोट देगा, किसी की विचारधारा aam aadmi party से मिलती है तो aam aadmi party को वोट देगा, किसी की BJP से मिलती है तो BJP को वोट देगा। अब इसमें लड़ाई झगड़े की क्या बात है भाई, अपना अपना विचार है। घर परिवार में भी हम चार लोग होते हैं, किसी से मिलता है विचार, किसी से नहीं मिलता है। मैंने तो एक ही परिवार में देखा है, मेरे खुद के परिवार में मैंने देखा है कि भैया भाई हैं तो नहीं मिलते हैं विचार, तो इसमें कहीं ऐसा तो नहीं है कि लड़ाई झगड़ा हो जाए हमारे घरों में, तलवारें खिंच जाएं, तुम अपने घर हम अपने घर, तुम अपने कमरे में हम अपने कमरे में, नहीं विचार मिलता ठीक है बात नहीं करेंगे। ऐसा ही राजनीति में होना चाहिए और Modi जी ने इस बात की तरफ इशारा किया है जो ये बता रहा है कि वाकई में अब कई राज्यों की सरकारों में अब दखल अंदाजी होने वाली है, क्योंकि Modi जी ने इशारा कर दिया है। महाराष्ट्र को भी देखिए, महाराष्ट्र में व्यक्तिगत अगर संबंधों की बात करें तो uddhav thackeray जी से Modi जी के जो संबंध हैं वो खराब नहीं है। Modi जी पर्सनली मिलते हैं, उनको पीएम आवास में बुलाते हैं, स्वास्थ्य की जानकारी लेते हैं, अलग मुद्दा है। लेकिन जब राज्य की सरकार का मामला आता है तो वो एकनाथ शिंदे को आगे रखते हुए चुनते हैं और ये भी बोलते हैं मंच से कि असली Shiv sena यही है। यही हेल्दी Politics है और ये हेल्दी Politics Modi जी ने की है, एक उदाहरण सबके सामने प्रस्तुत किया है। तो ये देश की तरक्की के लिए बहुत ज़रूरी है। आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वंदे मातरम।